नमस्कार मत्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों इस प्रीडियो में बात करने वाले हैं साथ नौ और दस जुलाई की तूला रासी के महाराशिफल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जो निकाव यस में बढ़े हैं यह मैरे जनुबरस्री हैं आप लोगों को हमारे तुपसे धेर सारे सुबकामना हैं आप दिंदूग निराथ चोगनी दरक्की करें वाई यसी के साथ बात करते हैं यस में ग्रूहों की स्थिति कैसे रहेंगी क्या क्या योग बनेंगे इन सभी का आपके रासी पर कौन सा असर पढ़ने वाला हैं कौन-कौन से कारे आपके लिए भागे साली सा बितूंगे यह सब हैं आप लोगों की आर्थिक स्थितियां कैसे रहेंगे और किन-किन चीजों से आपको साब धान रहना होगा आप लोगों का जरूर देखेगा वीडियो के अंतों में बहुत ही अच्छी उपाई भी हैं जिने आप करके जीमन में और भी जादा खुसों को फराप्त कर सकते हैं आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरी तक देखेगा मुझसे पहले वीडियो को लाइक करके जरूर देखेगा वीडियो को सब्सक्राइब अब उस्से करना हैं ताकि रोजान रासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें तुमत्रों तुला रासी वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि कारी शत्रमवे आप लोगों के सुचे वे जाद इस सरना हो जाएंगे आपके ब्रोजगार बीवा में तब्दीर हो सकते हैं मिरुजगार लोगों को रोजगार के अच्छे अवस्रबे प्राप्त होने वाले हैं आपके समाज में मानë सम्वान वढ़ने वाला है when आपके हैं निवेज करते हैं तो उसमें भे आपको भारी मुनाफि की फ्राप्ति होंगे चात्रों को भे मिले जुले फ्रिनावों की फ्राप्ति होंगे वहीं गुटने और जोडों के दर्दुसे आपको राहत मिल सकते हैं कारिश्टर पर भे आपको सफलता की फ्राप्ति हो होंगे रिष्टदारों की तरफ से भे आपको सहयता मिल सकती हैं पारिवारिक जीवन में आप लोगों की खुश्याले और सुप्सान्ती बने रहेंगे दामपत्य जीवन में भे आपका समंद कफी जादा अच्छा होगा और आप लोगों के धन संपत्ता में बड़तरी होंग कारिशत्र में भे बहुत बड़े खुशकवरी की फ्राप्ती होंगे और कारिशत्र में भे आपको कोई नया व्यक्ति से संपर्ग होगा जिनसे के आप लोगों को बहतर खुश्यों की फ्राप्ती होंगे उन सभी के साथ मिलने के बाद आप लोगों के जीवन में एक अलग से खुशियां जागरित होने वाली हैं जिन खुशियों को फाकर आपका फिजादा प्रसंद हो जाओगे जिन खुशियों को आप महसूस कर सकते हैं और जिने फाकर आप अपने आपको बहुते धनवान बना सकते हैं और विद्वान बना सकते हैं कारिशेतर में भी आप लोग सभी प्रकार के करजों से चुटकारा मिल सकता है आप अपने घर में परिवार में सबसे ज़्यादा बड़े भाई का सपोर्ट पासकोगे जिनसे की आप समाज में अपने अलग पहसान बनाने में काम्यावी को हासिल कर सकते हैं आपको अपने वैपार वैविसाय में अच्छा मुनाफ़ मिल सकता है आए के लाप के सुरोत बढ़ सकते हैं आपके पुराने किये गए काम काजो का अच्छा नतीजा मिल सकता है आपके दिमाग में नई नई योजनाई आ सकती हैं कारिसल में भी उच्छादी कारी आप से फरसन होंगे जो भी कारे आप अपने मेहनत तो आप कर सकते हैं जीवन में आपके जरूरी कुछ बड़ी वदलाव हो सकते हैं और कुछ बड़ी कारी को पूरा करने में आप काफी सक्चम होंगे आपको जीवन में इसमें काफी ज्यादा देव गुरू ब्रहस्पति भी काफी प्रसन नहें स्वैंग से निरने ले और किसी भी कारी को करने का प्रित्न कर सकते हैं आप अपने उपर भरुसा रखने हैं के कारी करने के कोशिस करें जिनसे के सारी के सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता हैं आपका नसीब चमकने वाला हैं और भगवान स्रीहरी विश्रू जी की क्रिपा से आपको जीवन में म आपको संपन्न होंगे बगवान विश्रू जी की गृपा से आपको सकरात्म गृफ से लोगों को प्रभावित कर सकते हैं। आपको सत्रूबे प्राष्ट होंगे यात्रा देशाटन सुकद यात्राएं लाप्रत सावित होंगे मकान और वहान करने का उत्तम योग बन सकता है। आपको संतान प्राप्ति का योग दे सकता है। के मोखें मिल सकते हैं वेफ 기o lpa रविसाय में वडुत्री करने के मोखें के फ्राप्त हूंगे आपके सुचेवे कारे भी अवसस्पूरे होंगे आपके जिम्मदारी बढ़ सकते से हैं और कार्स ऩावरे अवसरों की फ्राप्त हो आपको यसम आपके लिए बहुत ये भागय साले और जीवन में लाप करवाने के लिए आपको प्रिरित कर सकता है। धनलाप का विशेश योग रह सकता है जोके आपके जीवन के संकटों को समझ्याओं को दूर करने में काफी मदद कर सकता है। धेर सारे दंदोलत को एकत्तित करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आप कर्जों से मुक्ति पासुकोगे, आप लोगों को समय के शुरुआत हो चुकी हैं, जिसके कारण आपके जीवन में ने खुसकवरी के प्राप्ती होंगे। आपके जीवन में आने वाले सुवेप्रकार के दुखो का अनिवारन होंगे, आप अपने जीवन में दिन दूगनी, राद चोगनी तरक्की हासिल कर सकते हैं। लाइफ में होने वाले प्रवरतन भी आपके लिए खास रह सकते हैं, नोकरी और वेपार के शितर में रहे खुसकवरी मिल सकते हैं, और किसी विवाहवें आपको जाना पड़ सकता हैं। आपको सोचे समझ कर अपने विवेग से कारी करने के आवस्य कता होंगे, आपके जीवन में आने वाले से विप्रकार के दुखो और प्रिशानी का अंत होंगे, आप नई मिशाल को स्ताफित करते हुए अपनी एक अलग पहचान बनाने में काम्यावी को हासिल कर सकते हैं। दिन दूगनी राच जोगनी तरकी हासिल करने के मौके मिल सकते हैं और कोई पुराना बाद विबात का मामला भी आसानी से स्लो सकता हैं। आपको मन को प्रसंता मिलेंगे, आपके रुकेवे कारी भी इसबदी में बन सकते हैं, आपके द्वारा किया गया कारी भी सफल आपको किस्मत का पूरा साथ आसानी से स्लो सकते हैं।